Hello friends, welcome back to Helping Eye TV. Friends, baby के जन्म के बाद सभी लोग बताने लगते हैं कि बेबी किसके जैसा दिख रहा है, उसकी नाक किस पर गई है, उसका माथा कैसा है। बेबी के गोरा होने पर किसी को कोई फिक्र नहीं होती, लेकिन अगर उसका रंग थोड़ा सा डाउन हो तो सभी को चिंता हो जाती है कि इसका रंग जीवन भर ऐसा ही रहेगा या भविष्य में साफ हो जाएगा। चूँकि भारत में लोगों की सुंदरता को गोरे या कालेपन से ज़्यादा जाना जाता है, इसलिए पेरेंट्स का चिंता करना स्वाभाविक होता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे तरीके बता रहे हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि आपका बेबी बड़ा होने पर गोरा होगा या काला। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। कानों के पीछे वाला हिस्सा, अपने बेबी के कानों को पलटाकर उसके पीछे वाला हिस्सा देखें। अगर वो भाग गोरा है तो आपके बेबी का रंग अभी सांवला होने पर चिंता ना करें, वो कुछ समय बाद गोरा हो जाएगा। उंगलियों के बीच वाला हिस्सा, अगर नवजात शिशु के उंगलियों के बीच वाला हिस्सा गोरा है तो परेशान ना हो, जैसे जैसे बेबी की उम्र बढ़ेगी उसका रंग निखरने लगेगा। धूप का असर, कई बच्चों को सर्दी के दिनों में पैदा होने के बाद धूप में ही सारा टाइम रखा जाता है, जिससे उनकी स्किन काफ़ी दब जाता है कलर और काला पड़ जाता है। धूप की वजह से काले होने वाले बेबी मौसम के बदलने के साथ ही गोरे हो जाएंगे, यानी जैसे जैसे अगली गर्मियां आएंगी उनका कलर फिर से साफ हो जाएगा। आँखों और नाक के आसपास का रंग, किसी किसी शिशु की आँखों और आसपास नाक की जो कलर होता है वहाँ काफ़ी सफ़ेदी सी दिखती है, यानी धब्बे जैसे समझ में आते हैं। लेकिन ये इस बात का प्रतीक होते हैं कि जैसे जैसे समय बढ़ेगा आपके शिशु का रंग पूरे चेहरे का साफ होता चला जाएगा। टेंडेंसी, कुछ बच्चों की ऐसी प्रवृत्ति होती है कि जन्म के समय उनका रंग बहुत दबा हुआ होता है, जबकि उनके माता-पिता का कलर बहुत साफ होता है। ऐसे शिशु अपने आप ही समय बढ़ने पर गोरे होते चले जाते हैं। उनके दबे हुए कलर को लेकर आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको यह वीडियो फ्रेंड्स पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.